हेलो दोस्तों, Let's play Barbie के दूसरे पार्ट में आप सभी का स्वागत है। यहाँ पर सारे बच्चों को रेस्क्यू किया जा रहा है।
चलो चलो भाई जल्दी लेकर चलो। डॉक्टर देखिए हमें एक और बच्ची को लेकर आए हैं, इसका इलाज जल्दी से कीजिए। अरे हाँ हाँ, ये भी कोई कहने की बात है क्या, यही तो मेरा काम है। प्लीज़ आप जल्दी से बच्चों को लेके आ जाइए, मैं सबका इलाज करती हूँ जल्दी से।
Nurse nurse.
हाँ डॉक्टर मैं आ गई हूँ। अरे बाप रे, ये सारे बच्चे कितने ज़्यादा जख्मी हो गए हैं, इनका इलाज जल्दी से जल्दी शुरू करना पड़ेगा।
अच्छा सुनो, तुम सारे जख्मी बच्चों को ले आए हो ना एम्बुलेंस में से?
अरे नहीं नहीं नर्स, अभी दो चार बच्चे और बाकी हैं, हम अभी लेकर आते हैं।
अरे हाँ हाँ जल्दी करो फिर, जल्दी करो, क्या कर रहे हो तुम सब?
अरे इस मासूम बच्चे को तो देखो, पता नहीं इनके पेरेंट्स कहाँ हैं, अभी तक नहीं आए हैं। चलो मैं जल्दी से इनका इलाज करती हूँ।
यहाँ पर नर्स जल्दी जल्दी राहुल का इलाज कर रही होती है।
अरे लेकिन इन सारे बच्चों को तो अभी इलाज शुरू भी नहीं हुआ है। चिंता मत करो बच्चों, डॉक्टर तुम लोगों के पास हैं, हम सारे बच्चों का ये करके इलाज करेंगे, हमारे पास थोड़ा डॉक्टर की कमी है।
यहाँ पर सारे पेरेंट्स लोगों को खबर मिल गई है और वो जल्दी जल्दी आ रहे होते हैं।
अरे मेरे प्यारे बेटे कितना ज़्यादा जख्मी है। चलो चलो जल्दी चलो चिंकी की मम्मी, चलो हमें देखना पड़ेगा अपने बच्चों को। राहुल राहुल बेटा तुम कहाँ पर हो? अरे ये क्या है, कितना ज़्यादा जख्मी हो गया है। अरे लेकिन मेरी चिंकी कहाँ पर दिखाई नहीं दे रही है।
चिंकी बेटा, चिंकी बेटा कहाँ हो तुम? यहाँ पर चिंकी को भी एम्बुलेंस में से लेकर आ रहे होते हैं।
चलो चलो भाई, ये छोटी बच्ची तो बहुत ही ज्यादा जख्मी है, चलो इसे भी जल्दी से लेटाओ बेड पर। हम एक बच्ची को और ले आए डॉक्टर।
चिंकी बेटा, चिंकी बेटा तुम कहाँ हो? यहाँ पर भी नहीं है, अब मैं क्या करूँ, कहाँ पर ढूंढूं चिंकी बेटा? <laughs> क्या तुम चिंकी को ढूंढ रही क्या? पर चिंकी तो इधर नहीं है, जाके उधर ढूंढो। अरे वो रही मेरी चिंकी। अरे बाप रे मेरी चिंकी बेटा, तुम तो बहुत ही ज्यादा जख्मी हो गई हो, प्लीज जल्दी से मेरे बेटे का इलाज कीजिए प्लीज।
हाँ हाँ मैडम, हम चिंता मत कीजिए, सबका इलाज हो रहा है, सबका इलाज हो रहा है, आप चिंता मत कीजिए।
और फिर तभी इधर से सिद्धार्थ और पिंकी आ जाते हैं।
अरे चलो हम हॉस्पिटल पहुंच गए सिद्धार्थ जी, हमें खबर मिली वो सच है क्या? हाँ पिंकी जी एकदम सच है। अरे जरा सुनो, यहाँ पर स्वीटी नाम की कोई लड़की है क्या, बताओ? अरे बस में तो बहुत ही सारे बच्चों का एक्सीडेंट हुआ था, पर हमें नहीं पता स्वीटी कौन है, जाके ढूंढ लीजिए बच्चों में, वहाँ पर ढेर सारे बच्चे लेटे हुए हैं। उनका डॉक्टरनी जी इलाज कर रही, जाके देख लीजिए, वहीं पर होगी तुम्हारी स्वीटी। अरे हाँ, बस में जो टीचर थी उसे पता होगा, उसका अंदर इलाज हो रहा है, जाके पूछ लीजिए उससे ही।
अरे भाई साहब, आपको मेरी स्वीटी के बारे में पता है क्या? उसके लंबे बाल थे और गोरी चिट्टी थी, बताइए ना प्लीज।
नहीं मैडम, जितने भी बच्चे थे हमने बेड पर सुला दिया, जाके ढूंढ लीजिए वहाँ पर। अरे पिंकी जी आप बिल्कुल भी परेशान मत होइए, शायद ये लोग सही बोल रहे हो। चलो चलो हम बच्चों में ही ढूंढ लेते हैं, शायद स्वीटी वहीं पर लेटी हो, ठीक है ना?
हाँ ठीक है सिद्धार्थ जी, आप जैसा कहें। चलिए हम स्वीटी को यहीं पर ढूंढते हैं, लेकिन मुझे स्वीटी तो नहीं दिखी थी, ये तो राहुल है। देखिए सिद्धार्थ जी कितना जख्मी हो गया है बेचारा।
अरे राहुल तुम एकदम ठीक हो जाओगे, चिंता मत करो। स्वीटी बेटा तुम कहाँ हो? अरे तो मुनमुन और चिंकी है, स्वीटी तो नहीं दिखाई दे रही है। चिंकी बेटा जरा सुनो मेरी बात, स्वीटी को तुमने देखा था क्या? वो यहाँ पर नहीं है।
कि, क्या अंकल स्वीटी नहीं है क्या यहाँ पर?
अरे पर वो तो हमारे साथ थी बस में, कहाँ गई स्वीटी? मुझे अरे चिंकी बेटा तुम अपने दिमाग पे जोर मत डालो, ठीक है ना, स्वीटी मिल जाएगी। अभी तो मैंने तुम्हारे माथे में पट्टी भी नहीं बांधी है। आप लोग प्लीज़ बच्चों को परेशान मत कीजिए, वो ऑलरेडी बहुत ही ज़्यादा ज़ख्मी हैं, वो अपने दिमाग पे जोर नहीं डाल सकते हैं। आप लोग एक काम कीजिए, फिर से ढूंढ लीजिए, स्वीटी को मिल जाएगी, आप लोग चिंता मत कीजिए। मुझे सारे बच्चों का इलाज करने दीजिए।
अरे सिद्धार्थ जी, हमारी स्वीटी कहाँ पर है? वो तो मिल ही नहीं रही है, अब हम क्या करें? पता नहीं उस जख्मी हालत में कहाँ होगी, वो भी स्कूल गई थी फिर गायब कहाँ हो गई। पिंकी जी संभालिए अपने आप को, हमारी स्वीटी एकदम ठीक होगी, आप चिंता मत कीजिए, हम उसे ढूंढ लेंगे। हमें टीचर जी से जल्दी से जल्दी पूछना पड़ेगा हमारी स्वीटी के बारे में, उन्हें पता होगा कि वो कहाँ पर है। चलो भाई अब राहत मिली, हमने सारे बच्चों को हॉस्पिटल पहुंचा दिया है। मुझे लगता है सारे बच्चे जल्दी से जल्दी ठीक हो जाएंगे। हाँ तुम सही कह रहे हो, हमने सारे बच्चों की इतनी जल्दी जो हॉस्पिटल पहुंचा दिया है, अब वो ठीक हो जाएंगे, उन्हें कुछ भी नहीं होगा।
और फिर तभी यहाँ पर एम्बुलेंस में से आवाज आ रही होती है, <laughs> मम्मी मम्मी चाची, <laughs> मम्मी चाची दर्द हो रहा मम्मी। <laughs>
अरे ये तो किसी बच्चे की आवाज़ है। अरे हाँ ये तो किसी बच्चे की आवाज़ है। अरे ये तो एम्बुलेंस में से आ रही है, लगता हमने किसी बच्चे को छोड़ दिया है, हम तो बहुत ही ज़्यादा लापरवाह हैं। हाँ तुम सही कह रहे हो, चलो चलो जल्दी चलो जल्दी चलो, हमें उस बच्चे को डॉक्टर जी के पास लेके जाना पड़ेगा, जल्दी चलो। हाँ हाँ जल्दी चलो जल्दी चलो, मैं अभी एम्बुलेंस खोलता हूँ। अरे भाई ये क्या, इसमें तो एक बच्ची और है एम्बुलेंस में, कहीं ये वही स्वीटी तो नहीं है जिसे इसके पेरेंट्स ढूंढ रहे थे? अरे हाँ ये तो वही बच्ची है, मैं अभी निकालता हूँ। चलो हमें इसे जल्दी से डॉक्टर जी के पास लेके जाना पड़ेगा। प्यारी बच्ची हमें माफ कर दो, हम तुम्हें भूल गए, तुम ठीक हो जाओगी, तुम चिंता मत करो, तुम बहुत ही बहादुर हो, तुम एकदम ठीक हो जाओगी।
और फिर यहाँ पर स्वीटी को लेकर जाने लगते हैं डॉक्टर निजी के पास।
जल्दी करो जल्दी करो।
सिद्धार्थ जी देखिए ये रही हमारी स्वीटी, मेरी प्यारी स्वीटी, तुम ठीक हो जाओगी, चिंता मत करो, ठीक है ना?
अरे लेकिन हमारी स्वीटी को इन लोगों ने इतना लेट क्यों किया लाने में? जल्दी से बताओ, तुम लोग इतना ज्यादा लापरवाह कैसे हो सकते हो? मुझे जवाब चाहिए। अरे सर हमें माफ कर दीजिए, हमसे थोड़ी सी गलती हो गई, हम इस बच्ची को एम्बुलेंस में ही भूल गए थे, सॉरी हमें। या आप सब मेरी स्वीटी को एम्बुलेंस में ही भूल गए थे, ये तो बहुत ही ज्यादा लापरवाही की है आप लोगों ने। अगर मेरी
अरे अरे सिद्धार्थ जी जाने दीजिए, अभी स्वीटी का इलाज ज्यादा जरूरी है। भाई साहब आप लेके जाइए डॉक्टर जी के पास।
हाँ हाँ मैडम हम अभी लेकर जा रहे हैं।
प्लीज डॉक्टर जी आप मेरी स्वीटी का जल्दी से जल्दी इलाज कीजिए प्लीज, मैं आपके आगे हाथ जोड़ती हूँ, मेरी स्वीटी को कुछ भी नहीं होना चाहिए, बस वो ठीक हो जाए। अरे हाँ मैं स्वीटी का जल्दी से जल्दी इलाज शुरू करती हूँ, ठीक हो जाएगी, आप चिंता मत कीजिए, आप वहाँ पर जाके बैठ जाइए आराम से, ठीक है ना, सारे बच्चे ठीक हो जाएंगे।
स्वीटी हमें माफ कर दो, हमसे थोड़ी सी लापरवाही हो गई है, पर तुम ठीक हो जाओगी, तुम बहुत ही बहादुर बच्ची हो। तुम सारे बच्चे तो बहुत ही ज्यादा बहादुर हो। रुक जाओ, मैं अभी पट्टी बांध दूंगी। अरे हाँ डॉक्टर जी प्लीज, स्वीटी मेरी दोस्त है, उसे जल्दी से ठीक कर दीजिए, वो ठीक हो जाएगी ना, बताइए मुझे। आपने तो मुझे एकदम से ठीक कर दिया, बस थोड़ा थोड़ा सा दर्द हो रहा है।
क्या हुआ डॉक्टर जी, आप इतनी परेशान क्यों दिख रही हैं?
सिद्धार्थ, तो बात ये है कि स्वीटी का पैर बहुत ही ज़्यादा जख्मी हो गया, हमें उसे इंजेक्शन लगाना पड़ेगा।
हाँ ठीक है डॉक्टर जी, लगा दीजिए।
हाँ लेकिन बात वो है कि इंजेक्शन की दवा बहुत ही महंगी आती है, हमें वही दवा इंजेक्शन में भरकर लगाना पड़ेगा, तभी स्वीटी का पैर ठीक हो पाएगा।
डॉक्टर जी आप पैसों की चिंता मत कीजिए, कितना भी पैसा लगेगा मैं दे दूंगा, आप बस इलाज कीजिए स्वीटी के पैर का, प्लीज़ थोड़ा जल्दी कीजिए।
हाँ ठीक है, मुझे तुमसे बस यही पूछना था, मैं जल्दी से इलाज शुरू करती हूँ। नर्स जरा यहाँ आओ, मुझे तुमसे थोड़ा काम है। नर्स तुम एक काम करो, जल्दी से जाके दवा की शीशी ले आओ, और हाँ संभाल कर आना, सिर्फ एक ही शीशी बची है। ठीक है डॉक्टर जी, जैसा आप कहें मैं संभाल कर लेकर आऊंगी। वो शीशी मैंने कहाँ, अरे हाँ वहाँ पर है, जाके लेकर आती हूँ मैं। ये लीजिए डॉक्टर जी, मैं दवा लेकर आ गई हूँ, इंजेक्शन में भी भर दिया है, जल्दी से लगा दीजिए। वेरी गुड नर्स, मैं अभी लगा देती हूँ। और फिर डॉक्टर स्वीटी को इंजेक्शन लगा देती हैं। अरे स्वीटी अब तुम ठीक हो जाओगी, चिंता मत करना, ठीक है ना? बल्कि सारे बच्चे अब ठीक हो जाएंगे, उन्हें जल्दी से जल्दी होश आ जाएगा। पेरेंट्स लोग आप बिल्कुल भी चिंता मत कीजिए, अब सारे बच्चे खतरे से बाहर हैं, उन्हें कुछ भी नहीं होगा। <laughs> और फिर तभी यहाँ पर राहुल को होश आ जाता है, यहाँ पर मुनमुन को भी होश आ जाता है। अरे वाह, स्वीटी को भी होश आ गया है, चिंकी भी ठीक है। अरे वाह चिंकी, तुम तो मेरी बहादुर बेटी हो। <laughs> सिद्धार्थ जी मैं बहुत ही ज्यादा खुश हूँ, हमारी स्वीटी को होश आ गया है। थैंक यू ऊपर वाले।
अरे सबको होश आ गया, पर मेरी सोनू को क्यों नहीं होश आ रहा है? उठ जाओ सोनू, उठ जाओ।
और फिर तभी यहाँ पर सोनू को भी होश आ जाता है। अरे वाह सोनू, तुम्हें भी होश आ गया, मैं बहुत ही खुश हूँ, शाबाश। और फिर यहाँ पर सब लोग मिलके बच्चों के लिए तालियां बजाने लगते हैं। शाबाश बच्चों, तुम सब तो बहुत ही बहादुर हो। आप सही कह रही है डॉक्टर, मैं भी बहुत ही खुश हूँ। और फिर यहाँ पर सारे बच्चे ठीक हो जाते हैं। दोस्तों अगर आपको हमारी कहानी अच्छी लगी हो तो प्लीज हमारे वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you for watching.